Hello everyone, I am Pawan Kumar. आपको जैसा कि पता है CHSL का एग्ज़ाम चालू हो चुका है और एनालिसिस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें एक तारीख के जितना भी एग्ज़ाम का एनालिसिस है वो दिया गया है। ध्यान रखिएगा, इस क्लास का ऑब्जेक्टिव पढ़ाना नहीं है, आपके पास सिर्फ क्वेश्चंस पहुंचाने हैं। बाकी जितनों के आंसर मुझे आ रहे होंगे मैं उनको आपको पहुंचा दूंगा। ठीक है, चलिए देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं। सबसे पहले यहाँ पे जो पूछा गया था वो है कितने टीयर में हेल्थ सिस्टम भारत के अंदर अवेलेबल। तो बेसिक बेसिक से कुछ क्वेश्चंस हैं, ध्यान रखना पेपर में आपको परेशान नहीं होना है, जो आता है वो आता है, उस हिसाब से करना है। बहुत ज़्यादा सोचोगे ना तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो भारत के अंदर तीन सिस्टम में, तीन लेयर में आपको जो हेल्थ सिस्टम है वो देखने के लिए मिल जाता है, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपके पास, who was the writer of Natyashastra. तो बेसिक सा क्वेश्चन है ये, जो आपके भरत मुनि थे उन्होंने नाट्यशास्त्र को लिखा था और इसको हम पांचवा वेद भी कहते हैं, बेसिक नॉलेज है। ठीक है, what is the highest peak of Eastern Ghat. तो ईस्टर्न घाट का आपका हाईएस्ट पीक जो है वो महेंद्रगिरी है। आपका एक जिंदापाड़ा भी है, लेकिन ऑप्शन में जिंदापाड़ा था या नहीं था ये आप लोग जब हम पेपर बाद में देखेंगे पूरा, अगर वो आ जाएगा हमारे पास तभी पता चल सकता है। जिंदापाड़ा भी आपका इंक्लूड है और जिंदापाड़ा नहीं है तो फिर आपका महेंद्रगिरी आएगा। क्लियर हो गया, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। इसके अलावा रेडियस ऑफ फुटबॉल पूछी है तो फुटबॉल की रेडियस जो है वो ग्यारह सेंटीमीटर होती है। ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी, अब देखो जैसे ये रेडियस ऑफ फुटबॉल वाला क्वेश्चन है, ये अगर आपने पी वाई क्यू सेशन किए हैं तो वहाँ से आपको मिल सकता है। ठीक है, क्योंकि पहले इसका डायमीटर पूछ रखा है और डायमीटर होता है फुटबॉल के बारे में बात करूँ तो बाईस सेंटीमीटर और उसका हाफ निकलता है रेडियस, तो रेडियस है आपका फुटबॉल का ग्यारह centimetre. Drain of wealth theory बात करेंगे तो दादा भाई नौरोजी, बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है। ठीक है, और इनकी किताब थी, इन्होंने लिखी थी, इसके बाद ही पूरा हड़कंप मच गया था ब्रिटिश सरकार के अंदर। When did India participate in archery, तो आर्चरी के अंदर कब शुरुआत हुई है इसको देखिए, उन्नीस सौ में तो हमने एक तरह से ओलंपिक में खेलना शुरू किया था, तो कब से कब तक है ये ऑप्शन जब मिलेंगे तब हम इसको जा करके कर सकते हैं। कुछ क्वेश्चंस आपको छोड़ने भी होते हैं, हर किसी पे टैकल नहीं करना है कि भाई ये मुझे करना ही करना है। लेकिन आर्चरी में इंडिविजुअली पूछा, यानी कि शूटिंग के क्षेत्र में, अब शूटिंग के भी हमारे अलग अलग होते हैं, आर्चरी का अलग है, शूटिंग का अलग है। शूटिंग का भी क्वेश्चन पूछा गया है अलग शिफ्ट में, आर्चरी का भी पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है who introduce new rules for customs, तो कस्टम के लिए जो रूल हैं वो बनाने का कार्य किसके पास आता है। वेयर डज करेवा फाउंड, तो करेवा कश्मीर हिमालय में पाई जाने वाली सॉइल है और सेफ्रॉन की खेती के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, इतना आपको ध्यान रखना है। ठीक है, ये सारे क्वेश्चन हैं जो पूछे गए हैं first second third fourth shift के अंदर। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, यहाँ पे पूछा गया है ऐसे कौन से आर्टिकल हैं जो सिंपल मेजोरिटी से अमेंड नहीं किए जा सकते। यहाँ पे आर्टिकल दिए गए थे आपका दो, तीन, इक्कीस और वन सिक्सटी नाइन। ठीक है, तो पॉलिटी में आपको ये वाला टॉपिक भी जा करके कवर करना है।
मैंडमस क्या है इसके बारे में पूछा, और शायद क्वेश्चन ये था कि मैंडमस किसके अंतर्गत आता है, तो आर्टिकल 32 के अंदर ये आता है। मैंडमस का मतलब होता है वी कमांड, ठीक है, इतना ध्यान रखिएगा। कॉन्स्टिट्यूशनल और जो है ये ऑप्शन में दिया गया था, रेमेडीज़ के अंदर ही आता है, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ के अंदर ही आता है। इसके अलावा आपके पास पांच तरह की रिट होती हैं जिनको जारी किया जाता है सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के द्वारा, दोनों के द्वारा। सुप्रीम कोर्ट जो जारी करता है वो आपका आर्टिकल 32 के तहत करता है, हाई कोर्ट करता है 226 के तहत। क्षेत्र की बात करोगे तो हाई कोर्ट का जो क्षेत्र है वो बड़ा होता है सुप्रीम कोर्ट के आर्टिकल 32 के पावर के अगेंस्ट में, ठीक है। अगेंस्ट में नहीं बोलोगे तो उसके तुलना में बोलोगे ना, तुलना में सुप्रीम कोर्ट का जो क्षेत्र है वो छोटा होता है। क्लियर। पांच तरह की रिट कौन कौन सी होती हैं आपकी? Habeas corpus, mandamus, prohibition, certiorari, quo warranto. Habeas corpus को हम लोग एक तरह से जानते हैं to have the body, mandamus होता है वी कमांड, प्रोहिबिशन होता है आपका टू फॉरबिड, ठीक है, सर्चरी होता है टू सर्टिफाई ऑफ, मतलब किसने आपको परमिशन दे दी है, टू सर्टिफाइड ऑफ, ये परमिशन वाला नहीं है। क्यूओ वारंट होता है to what to what authority, ये आपको परमिशन किसने दी है। और कॉन्स्टिट्यूशनल जो अमेंडमेंट की बात हो रही है ना, इसको जो ऊपर वाला क्वेश्चन था हमारे पास ये वाला, इसमें ध्यान रखना तीन तरह से हम लोग जो अमेंडमेंट है वो कर सकते हैं। सिंपल मेजोरिटी होती है और आपका स्पेशल मेजोरिटी होती है और एक आपका स्पेशल स्पेशल के साथ साथ रेक्टिफिकेशन होता है हाफ स्टेट्स का, ठीक है। तो स्पेशल जो हम लोग करते हैं अमेंडमेंट वो, और साथ में स्पेशल और हाफ स्टेट्स का साथ जो होता है ना, इनको हम लोग आर्टिकल 368 के थ्रू करते हैं, जबकि सिंपल अमेंडमेंट जो होता है वो आपका संसद के द्वारा ही कर दिया जाता है। नेक्स्ट हमारे पास ये करंट का क्वेश्चन है, सीवीसी कौन अपॉइंट किए गए हैं, फादर ऑफ कर्नाटक म्यूज़िक कौन है। तो फादर ऑफ कर्नाटक म्यूज़िक ये एक बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है जो हर बार हम लोग पीवाईक्यू सेशन में या फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो होते हैं उसकी लिस्ट में इसको ऐड कर लेते हैं। ये हैं आपके पुरंदर दास, देव राय फर्स्ट के टाइम में ही भारत आए थे, ठीक है। कौन सा क्वेश्चन कर लिया हमने? कर्नाटक म्यूजिक वाला किया है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, when did India participate in shooting for the first time, ये अलग शिफ्ट में पूछा गया था। एनजीटी किसके अंडर काम करता है? तो ministry of forest, ministry of environment forest and climate change के अंदर ही काम करता है। दस दो हज़ार दस में इसकी शुरुआत हमने करी थी। विद द ट्राइब है, ये कहाँ की है, ये कुछ क्वेश्चन था। रिट्स कितने तरह की हैं, ये दूसरे शिफ्ट में पूछा गया है। पंडावनी डांस ये छत्तीसगढ़ का है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, मे भी मैं गलत नहीं, छत्तीसगढ़ का ही ये होना चाहिए। और तीजन बाई जो हैं वो इससे संबंधित हैं। व्हाट वाज द लैंड, माफ़ करें क्वेश्चन कहाँ गया हमारा, क्वेश्चन था what was the land given to Brahmins in Chola dynasty, इनको हम लोग क्या बोलते थे? तो इनको बोला जाता था ब्रह्मदत्त, ठीक है, ब्रह्मदेव बोला जाता था, ब्रह्मदत्त कह रहा हूँ मैं, ब्रह्मदेव होता था जो कि ब्राह्मणों को दी गई भूमि थी। इसके साथ साथ चोला डायनेस्टी में तीन और तरह की भूमियाँ थी जो दान में दी जाती थी, जिनको हम लोग बोलते मतलब स्कूल के लिए जो विद्यालय के लिए दी जाती थी भूमि उसको बोलते थे शाल भोग। जैनों के लिए जो दी जाती थी वो होती थी पल्ली चंदन। टेम्पल के लिए दी जाती थी देवदान। क्लियर हो गया।
यहाँ पे कुछ चीज़ें थी जो मैंने कवर कर दी हैं। नेक्स्ट हमारे पास कौन कुछ और क्वेश्चंस हैं यहाँ पे, जैसे कि एटॉमिक नंबर की खोज करेंगे एक्सरे रेडिएशन की, तो आपका जो मोर्सले हैं उन्होंने इसकी शुरुआत करी थी 1913 में, ठीक है, शुरुआत में इसकी खोज करी थी, माफ़ करें। अगला है फर्स्ट फीमेल जो एक तरह से ये शिवा ठाकुर हैं, यहाँ पे मैंने इसको आंसर को मेंशन कर दिया है। फर्स्ट फीमेल हैं जो कि आपकी ये सियाचिन ग्लेशियर के अंदर इनको तैनात किया गया था। ये लास्ट ईयर की न्यूज़ है और ये इंपॉर्टेंट वुमेन है, काफ़ी उस टाइम काफ़ी न्यूज़ में आई थी। आर्टिकल आपका सिटीजनशिप को लेकर पूछा गया है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग को लेकर पूछा गया है, चाइल्ड लेबर को लेकर पूछा गया है। नेक्स्ट देखिए क्या है, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी की खोज किसने करी थी? ध्यान रखिएगा विक्रमशिला यूनिवर्सिटी की खोज करने वाले थे धर्मपाल। इसके अलावा आपकी नालंदा भी इंपॉर्टेंट है, जिसको हाल ही में एक तरह से दोबारा रीबिल्ड किया गया है, काफ़ी न्यूज़ में है, किसी न किसी एग्जाम में पूछ लिया जाएगा। तो नालंदा को बनाया था कुमार गुप्त ने। उदंतपुरी भी आपका एक इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से उसकी शुरुआत करी थी गोपाल ने, जो कि पाल वंश के संस्थापक भी थे, ठीक है। अगला आपका वायरलेस कनेक्टिविटी पूछा गया है, ये वोल्ट ओवर वाईफाई वोल्टी हो सकता है, कंप्यूटर का क्वेश्चन था, ध्यान रखना। मायाधर राउत का संबंध किस डांस फॉर्म से है? तो ये ओडिसी से संबंधित हैं, ध्यान रखना। अब देखो मैं ध्यान रख कह रखने के लिए बोल रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि ये क्वेश्चन आने वाला है, हम सभी लोग इस चीज़ को लेकर समझदार हैं। कुल मिलाकर के कौन कौन से टॉपिक आपको रिवीजन करने हैं फास्ट मोड पे, वो यहाँ पे मेंशन है, ठीक है। सिमेट्रिक इंक्रिप्शन ये पूछा गया है, शायद कुछ कंप्यूटर का क्वेश्चन होगा। गणगौर फेस्टिवल ये राजस्थान में मनाया जाता है, ठीक है, इसको ध्यान रखना। डिमांड फॉल्स, तो इक्विलिब्रियम प्राइस जो होता है वो बढ़ता है और वाइस वर्सा दोनों कंडीशन होती हैं दोनों की। महाराष्ट्र गवर्नमेंट जो है वो उसने कितना रिजर्वेशन दिया गया है परसेंटेज में, अब किस चीज़ में दिया है, कुछ क्वेश्चन होगा। यहाँ पे होता है इस स्लाइड का एंड। एक चीज़ मैंने आपको पीछे बताई थी, जैसे कि जो सीवीसी वाला क्वेश्चन हमारे को पीछे पूछा गया है, ठीक है, सीवीसी अपॉइंट किए गए हैं, तो नेक्स्ट क्लास में आपका सीवीसी से पूछा जा सकता है। सीवीसी नहीं पूछेंगे तो कुछ और पूछ लेंगे, यानी कि ये स्टैट्यूटरी बॉडी है या रेगुलेटरी बॉडी है, किस तरह की बॉडी है, किस क्षेत्र में काम करती है। तो सीवीसी ध्यान रखना है करप्शन के लिए काम करती है, एक स्टैट्यूटरी बॉडी है और उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना हुई थी। के संथानम कमेटी जो है उसके सिफारिशों के थ्रू इसका जो है गठन किया गया था। सीबीआई का गठन भी जो है वो के संथानम कमेटी की सिफारिशों के तहत किया गया था, ठीक है। तो आपके लिए अभी यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन-कौन से बनते हैं, टॉपिक कौन-कौन से बनते हैं, यानी कि आपको ट्राइब्स रिवाइज करनी है। पॉलिटी आप लूसेंट लेके बैठोगे ना दो ढाई घंटे तो भी आपका अच्छे से रिवीजन हो जाएगा उसको, अगर आपने पहले इसको पढ़ रखा है तो। कुल मिलाकर के जो न्यू अपॉइंटमेंट हुई है इसको देख लेना। रिट्स तो आपकी इसमें आई गई पॉलिटी के अंदर। इसके अलावा आपके डांस फॉर्म्स वगैरह जो हैं वो अच्छे से देख लेना। और लूसेंट के ही अंदर आपकी ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी को क्वेश्चन को लेकर के मैं बता रहा हूँ, जो लिस्टिंग दे रखी है ना मॉडर्न हिस्ट्री की, उसको कवर कर लेना। इतना टाइम नहीं था वरना मैं ही इसको कवर करवा देता। करेवा वाला क्वेश्चन जो है ये अगर आप करंट अफेयर या फिर कुछ चीज़ें पढ़ते रहते हो तो वहाँ से आपकी चीज़ें कवर रहेंगी। शुरुआत का भी टाइम चल रहा है तो ये क्वेश्चन अभी पूछे गए हैं, बाद में आपका ये लोग करंट अफेयर पे भी आएंगे। जो क्लासेस आपकी हुई हैं, स्पेसिफिक करंट की क्लास जो है इंपॉर्टेंट, जो स्टैटिक करंट होता है और हर महीने अपडेट होता रहता है, वो मैंने अपडेट कर दी है क्लास, उसको आप वहाँ से कर सकते हो। अब जैसे रेडियस ऑफ फुटबॉल, अगर ये आपको नहीं पता है, छूट रहा है, तो जस्ट let go, इसको जाने दो। आप इतना हेक्टिक मत बनाना पेपर को कि यार नहीं करना ही करना है, वहाँ पे गलत हो जाएगा। नाट्यशास्त्र वाला है, ये भी आपका म्यूज़िक के क्षेत्र में आ गया। हेल्थ सिस्टम जो है बेसिक सी नॉलेज होती है, कुछ तीन चार टॉपिक आपके कवर इसमें हो रहे होंगे, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर है, ये फेस्टिवल की लिस्टिंग आपको मिल जाएगी, गूगल पे मिल जाएगी, या फिर कोई क्लास हमारी चैनल पे पड़ी होगी उसको यहाँ से देख लो। यहाँ होता है इस वीडियो का एंड। होप सो आप लोगों को चीज़ समझ में आ गई होंगी कि आपको किस तरह से एग्जाम को आगे लेकर के जाना है। ये जो क्लासेज हैं आपकी ये चलती रहेंगी, हम इसका एनालिसिस करते रहेंगे और जैसे जैसे चीज़ें जो अपडेट होंगी वो टॉपिक मैं आपको कवर कराता रहूँगा। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.